हम सब इंददार कर्यर थे से इवनवान भाई जीद के लिए हम सब आज यहां आए तदिर मुलानाजी श्री केलास पादिल श्री संजे वाक्तावे श्री किरिशोर पादिल विजयराव सावडे अभी शेकनेश्मोग चाया थाई वेराज बनेल प्रतिवादाई अंकीता थाई विवादाई वाउसेट इर्फान शेक डॉक्टर नीर इशांक बश्वाक भाई सलीम भाई मैं सोच लेती मरा थाई काई जला अपली थाई नारत चली वट्टा थाई लादिशत नहीं काई थाई नी पोरा नकसा दम दिला बगिन लगा पोरा एक्तम साल जाली माला जानन वाच्च की योड़ा पाउसा मदे मुझ्या सक्के ने तुमी मैला ही कारेकरम अला उपस्तित लाई ला मी कदिर मुला नाद मना तो ते की योड़ा पाउसा तसा कारेकरम होना उन्हेंने का आप जिन्ता मत करों कितनी भी पारिशों यहां का एक आदमी भी नहीं हिलेगा और मैं देखने आप सब यहां उनके लिए हम सब उनके लिए यहां है मैं बहुत सालों से उनको जानती हूँ और भारत और महाराष्टा और और औरंगाबाद की उन्नती के लिए है जबी लड़ने का वक्त आता है और न्याय और अन्याय की चीज होती है फिर वो पार्टी में देखते जो अपने राज्य, देश और औरंगाबाद के लिए हित्मे है वही का देल मौला का हमेशा कहते है पार्टी में भी उनकी खासियत है वो कभी भी सबका हां में आने ही मिलाते जो सच है वही बोलते है और जो अरंगाबाद और राज्य के हित्मे है वही हमेशा कहते है तो मैं हमेशा उनका भाशन और उनकी सोच और जब औरंगाबाद आती हूँ, जब मिलना जुलना होता है, तब हमेशा उनकी राय हर चीज में लेती हूँ, क्योंकि उनकी जो सोच है, वो आप से औरंगाबाद वासियों से, ये मिट्टी से जुड़ी हुई है, और एक अच्छा आमदार, एरपान बाई हमारे आमदार क मुझे पूचा कि आप उनको टिकेट देंगे क्या, मैंने पूचा मेरे हाथ में तो नहीं है, वो जयन पातिल चीज में करेंगे, लेकिन एक बार, आप सब मुझे बता दीचे हाथ उपर करके, कि क्या करें उनको टिकेट दे या ना दे, जलो सब ज़न को लगता है, वो अब आणन्द वार्टो पेग आउरंगाबाद सा बूलन्द आवाज मनूं कदीर मौलानांच एक वेगली ओड़क महाराष्टा चानाच करना तर्समाज करना भाई देंस वाशन आईता ना आप वाशन में में किन इंडिया के बारे में बोल रहे थे पूरा यह देख रहे थी उदर वो शू जंडल है, मास्टर टेलर है, फ्रेश जू सेंटर है वाँ एक लाइम मार पांच शॉप है नाम भी क्या है लाइम मार बता है मैं ठापसे सोच रही थी कि यह क्या ना हुआ मुझे पहले बार जब देखा तब मुझे लगा कि कुछ गलत पढ़ रही हूँ मैं फिर से देखा एक दो तीन बार और मैं पार्टी के वरिष्टर नेता के साथ बैठी थी उसको पूछ भी नहीं पाई कि यह ठीक पढ़ रही हो कि नहीं अभी किस मूँ से उनको पूछू यह तो मेरे फादर के टाइम के लोगे उनको कैसा पूछू यह लाइनमार का मतलब क्या होता है इतनी तो शरम रखती हूं मैं लेकिन यह सब गजे मैं बोल रही थी कि यह सब जो मेकिन इंडिया का है मैं लघ्रीटि मैं खड़िरबाई मैं सोच रही थी सुझेत कि वेटवे में किससी से पूछा कि यह मेकेन इंडिया का हो किया डमार आप ने तो बजा जोटो और रचा 12 पयोतलब करेंद शोचनी थी पता है आपको, यह यूपी से आता है, यूपी से हद से बन के मेरे लिए आता है और यूपी में हम वाट्साप पे बेशते हैं, मेरे घर में सारे यह यूपी का यूज करते है मेरा चश्वा भी मेकिन इंडिया है, मेरी साडी भी इंडिया है, मेरी चपल भी इंडिया है, और मैं खुद भी मेकिन इंडिया ही हूँ तो ये सब जो मेकिन इंडिया, स्टार्टप इंडिया पता भी क्या क्या करते जाते हैं लेकिन एक चीज़ आप देखें, इतका सारा प्रोग्रेम छे महीने चलता है, आप कोई मेकिन इन्जा के बारे में बोलता है, कोई नहीं बोलता है, फिर स्टाटा पिट्ट्या आप अरे इतने इतने और आप तो टीवी पे देखते हैं, मैं दिल्ली में जहां बैठते हु ना पूरी तीनसो लोग ऐसे बैठते हु और मैं यहां बैठती हूँ, और ऐसे तीनसो लोग कुछ भी हम लोग वोलो चिलाते रहते हैं, चिलाते रहते हैं, लेकिन मैं उनसे नहीं डरती, तीनसो लोग क्या कर लेंगे? क्योंकि कॉपी करके पास हो क्या है, मैं तो मेनत करके पास करके आए और जो बच्छा कॉपी करके पास होता है, उससे सच्चाई को क्या दर्ला तो कितने भी 300 हो या कितने हो, मुझे नहीं उन्दा डर लगता क्योंकि मैं जो चीज कहती हूँ, वो हमेशा सच कहती हूँ, और इस लड़के ने जो कहा, कादिर भाई ने ऐसा कहा कि, कॉंग्रेस राष्ट्रवादी की सक्ताब आएगी उसके बाद, आपने कहा इंशाल्ला, आजी किसी ने मुझे, इन्नों ने कहा, कि कितने आएंगे अपने तो सो दो देड़ सो तो चुन के आएंगे, तो इंशाल्ला आएंगे, मेरी भी आपेशा अदद है, बहुत ज्यादा इंशाल्ला वोटे, क्योंकि मैं, मैं जिस माहोल में फली हुई, बड़ी हुई, वो महराश्या अचे अलग है, कोई हिंदू है, क कोई मुसल्मान है, कोई पार्सी है, कोई क्रिस्चन है, ऐसा कभी महोल इंडिया भारत में थाई नहीं, मेरी सबसे अजीज, जो दोस्त है, स्कूल की दोस्त है, उसका नाम है अनीता, अनीता के पिता बड़े फाइट मास्टर हुआ करते थे, उनका सर्वेम था धुरानिया पता नहीं पुराने लोगों को शायद याद होगा, और वो स्टंट्स करते थे सिनमा में, फिर उसका भाई भी करने लगा, ये धूम पिक्चर वगर है न, उसका नाम एलन है, अब ही एलन करता है वो स्टंट्स, तो आनीता बुरानिया मेरी दोस्त थी, उसकी मा क्रिश्च दावत हुआ करती थी, और एक बार क्रिस्मस के लिए हमको दावत हुआ करती थी, कभी सोचा भी नहीं कि ऐसा कैसा घर है, क्रिस्मस में भी बुला लेते हैं, और अब मुझे, आप जो माहौल में देखती हूँ, उसमें मैं सूच में बढ़ती है, हम जब जोटे से बड़े हो रहे थे, स्कूल में उस घर जाते थे, ऐसा कभी भी नहीं लगता कि उसकी मां क्रिश्चन है, कि उसके फादर मुसल्मान है, इतनी बड़िया बिर्यानी उनके घर में कहती थी, बागी कुछ याद नहीं लेकिन अनीता की मां की बिर्यानी मेरे लिए इस दुनिया में सब सबसे अच्छी है, कादीर भाई को अच्छा नहीं लगेगा, उनको लगाएगा, उनकी घर के अच्छी है, आपकी तो घर के अच्छी है, लेकिन अनीता की मां की हाथ की बिर्यानी में जब से पे, स्कूल जाती हूँ तब से, वो एक टेस्ट होता है इस घर का, तो ऐसा मेरे लिए जैसे हमारे मराणी में वरनबात को लगते हैं, आपको भी कहाते हैं कि अच्छी है, यह जो हात की जैसे बना थी बिछा नहीं कैसे, लेकिन अच इस माने नहीं है, लेकिन आज भी हम लोग उसके घर में जाकी ईद मनाते हैं और वहाँ उनके घर में हम क्रिस्मस भी मनाते हैं ऐसे माहूल में हम पैदा हुए बड़े हुए और मुझे दुख लगता है कि आज कि क्या हो रहा है इस देश में आप कोई हिंदू, मुसल्मान, कोई अजहना चला रहा है और देखो इमरान भाई को यूपी से अलाबाद से यहां है मैं उनको पूछ रही थी कि आप वो कैसा लगता है यहां के वो मुझे कह रहे थे, मुझे आने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन वो एक कवी है, बहुत अच्छा लिखते है और वो पॉलिटिकल राज़नीती नहीं करते हैं हूँके मन से लिखते हैं और अच्छा इस देश में ऐसे भी बच्चे हैं जो आज भी किसी से डरते नहीं हैं लेकिन मन से, खुले देख से, सबके लिए अच्छा लिखते हैं और उनको इतनी प्विबातनी उनको यूपी में मेरे भाई अखिले सिंगे यादव उन्होंने उनको सबसे बड़ा अवार्ड यूपी का जो होता है जो यूवा अवार्ड होता है उनसे उनको 2016 में सन्मामित किया है और आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आप यहां और अगाबाद में आएं और अगाबाद में आपका बड़े दिल से मैं स्वागत करती हूँ महाराश्चों की बड़ी बरंपरा है यहां हमार आज कर मोहल थोड़ा घ़राब भूड है लेकिन महाराश्च त्येसा नहीं है महाराश्चों में हम सब मिल जुलके प्यार से रहते और आज का सरकार अज शो माहल है जो आड्स चल रहे है पुछूसर Lecture मोब लिंचिग जैसी चीजे मैं उनको पूछ रही थी कि आप और अवनभाद कब आए थे तो वो बोल थे जब मोब लिंचिग हुआ था ना तब मैं उसके अंधोलन के लिए आया था अब मुझे इतना पुरा लगता है कि महाराष्चा में बॉब लिंचिंग का अंतोलन हो रहा है हम 21 सदी में टेकनोलोजी की बात करते हैं और फिर बॉब लिंचिंग का जब सवाल आता है तो ये मेरे भारत में कभी नहीं हो आई है जब से ये नई सरकार आई है अब से ये चीज़ कोई पर आई हिंदू हो या मिसल्मान मेरे एक डॉक्टर दोस्त है उन्होंने मुझे समझाया था इक चीज़ तुम राजनीती करते हो ना सब लोग आप सब हिंदू मुसल्मान में लोगों को जाध धर्मा में बाटते हो जब आदमी अस्पताल में जाता है ना अस्पताल में उसको सिर्फ दो इत चीज़े आती है उसको बगवान बोलो, अल्ला बोलो, ग्राइस्ट बोलो और वो डॉक्टर को सिर्फ हाध जोड के बोलता है कि भया मुझे बचा लो और उसके बगवान के और उसके बीच में इन अल्ला के उसके बीच में सिर्फोडॉक्टर होता है और जहां जब आपको फून लगता है ना आप देखते किसके जातका है कि दरम है आप बोलते वहिया जो भी अच्छा फून दे दे वहिया मुझे और आप, वो हमेशा मुझे कहता है कि जब मैं सर्चरी करता हूँ, जब मैं पेट काटता हूँ, तो अंदर सोचता नहीं है कि ये कि इतनी हिंदू की है, क्या मुसलमान की है, ये सिर्फ इंसानत की है, और ये चीज़ आप समने में हैंचे, वो मेरी अपिच्छा है कि आज करने का वक्त नहीं है, इंसानियत करने का वक्त है, तो ये इलेक्शन में हम सब पे बहुत जादा जिम्मेदारी है, अब इंटिकेट का तो चानपाच देल में फाइनल हो जाएगा, और मैं इनके जब अपना कैम्पेज शूरू होगा, तो मैं जरूर आउंगी, तब इस च अब ने मेरा इतना प्यार से स्वागत किया, इसलिए मैं आप सब की बहुत बहुत शुक्र गजारू हूँ, और इसे ही आप, पार्टी के साथ और इस विचार के साथ, आप हमेशा जाद रहेंगे, आपकी शुब कामना है, मेरा एक दोस्त हमेशा कुझे कहता है, जिर्फ ह इतना प्यार से स्वागत किया, इम्राथ भाई को आद बहुत बाद दिन के बाद मिलने का भी, आज मुझे एसान मिला, उनके भाशर सब यूट्यूब में ही देखे, अज पहली बाद पांच मिनित आपका सुनके मैं मेरी ट्रेन के लिए जाओंगी, आप आए, महारा स्व